तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आपका स्वागत करता हूं फिर दोबारा एक बार CP Smart Classes में, और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सौरभ जैन। तो यहां पर हम बात कर लेने वाले हैं मॉक टेस्ट के बारे में। उससे पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको दे दूं कि दोस्त, हमने जो है मॉक टेस्ट के मॉक टेस्ट आपको देना प्रारंभ कर दिए हैं बहुत समय पहले से, लेकिन जितने भी लोगों ने अभी तक नहीं लगाए हैं तो वो लगाना शुरू करते हैं, जिससे कि तैयारी कितनी है आपकी, कितनी वाकई में आपने तैयारी कर चुके हैं या कितनी वाकई में आपको तैयारी करने की आवश्यकता है, उस हिसाब से कर लें। और यहाँ पर मॉक टेस्ट ऐसा नहीं है केवल और केवल प्रश्न पढ़ाए और चैनलों की तरह और बता दिए, यहाँ पर आपको पूरी की पूरी उसके पीछे की कहानी बताई जाती है, पूरी की पूरी व्याख्या दी जाती है, तो ध्यान रखिएगा। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं बिना समय गवाए। तो देखो यहाँ पर जब बात कर लेते हैं हम अबुल फजल की बात करेंगे, ठीक है। तो अबुल फजल यहाँ पर देख रहे हैं आप, स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अबुल फजल ने जो है क्या लिखा था। तो देखो अबुल फजल ने जो है ना अकबरनामा लिखा था, मैंने बताया था ना एक बार। तो अकबरनामा जो है अकबर के शासनकाल में लिखा गया था। यह महत्वपूर्ण जो है ऐतिहासिक ग्रंथ है, ठीक है। इसमें क्या है कि छियालीस वर्षों तक विस्तृत इतिहास है, यानी कि छियालीस जो है साल जो है का पूरा का पूरा इतिहास है इसमें अकबरनामा में। और अकबरनामा का तीसरा भाग जो कि महत्वपूर्ण है, जिसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है, आईने अकबरी कहलाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसी क्रम में चाहिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में मुगल चित्रकला शिखर पर पहुंच चुकी थी। देखो मुगल चित्रकला की बात करूं तो ये जो थे ना, पहले मैं इसका जो है आंसर बता दूं आपको, जहांगीर, ठीक है। 1605 से लेके 1627 यानी कि 27 ईस्वी, ठीक है। तो तब तक क्या किया था कि जहांगीर का शासनकाल था और इसके शासनकाल में जो है ना मुगल चित्रकला जो है शिखर तक पहुंच चुकी थी। इसमें क्या है, आगरा में जो चित्रकला की स्थापना की थी इसने पहले तो है ना, और फिर क्या किया था कि जहांगीर जो था ना, इसका चित्रकला का एक अनोखा पारखी था, ठीक है। जैसे कि आप मान के चलिए हीरे का पारखी होता है, ठीक है, और चीज़ों का पारखी होता है, सोने का पारखी होता है, तो ठीक इसी प्रकार से ये जो जहांगीर था वो चित्रकला का अनोखा पारखी था। तो एक ही चित्र में विभिन्न कलाकारों के कामों को वह स्पष्ट रूप से दर्शा सकता था, समझ रहे हो, यानी कि अलग अलग काम जितने भी हैं ना उन सबको जो है अच्छी तरीके से दर्शा सकता था। और जहांगीर की जो महत्वपूर्ण समय बात है तो वो बता दूं मैं कि जहांगीर के समय में क्या है, शिकार, युद्ध, राज दरबारों के दृश्य के अतिरिक्त मनुष्य और पशुओं के भी चित्र बनाए गए थे, है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, नूर जहां का मूल नाम क्या है। तो नूर जहां का मूल नाम की बात करूं तो मेहरुन्नून, आपका ये जो तीसरा सेकंड वाला जो है, तीसरा वाला है मेहरुन निसा, है ना। तो इसकी बात करें तो जहांगीर ने क्या किया था, 1611 ईस्वी की बात करूं तो 1611 ईस्वी में क्या किया था, अली कुली जो था ना बेग की विधवा मेहरुन निसा से उससे विवाह किया था, तथा उसे जो है क्या किया था, नूर महल तथा नूर जहां की उपाधि धारण की दिलवाई थी ना, तो उन्होंने धारण कर ली थी। और नूर जहां के जो पिता थे कौन, ग्यास बेग, है ना, और माता का नाम क्या था? असमत बेगम, ठीक है। तो जो तेहरान के निवासी थे, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन जो है आने लग गया है, ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके जो है गुलाब के इत्र बनाने की विधि का आविष्कार किया था ना, तो इन्होंने जो है अपनी जो है अपनी बे, बेटी को दिया था, ठीक है। तो जब बेटी को दिया था तो इससे जो है बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो गया था ये, ठीक है, जहांगीर। तो इसने जो है विवाह के लिए जो है सुंदर भी थी, ठीक है, तो इसलिए जो है विवाह के लिए प्रस्ताव रख दिया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डबल मार्क टिक कर लीजिएगा, ठीक है, डबल मार्क, ठीक है। पीडीएफ आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। इंग्लैंड के जो तत्कालीन राजा जेम्स वन द्वारा, राजा जेम्स कौन है, वन बता रहा है ना, द्वारा जहांगीर के शाही दरबार में राजदूतों के रूप में निम्नलिखित में से किसको भेजा गया था? तो देखो यहाँ पर मैंने बताया था कि तत्कालीन जो राजा थे ना जेम्स फर्स्ट, तो उनके द्वारा शाही दरबार में राजदूत के रूप में जॉन हॉकिंस, यानी कि जॉन हॉकिंस जो है first is the right answer, ठीक है। और जॉन हॉकिंस की बात करूँ तो ये जो है तीन वर्ष तक रखा गया था ना, सोलह सौ आठ से लेके और कब तक, सोलह सौ आठ से लेके ग्यारह तक, ठीक है। इसको जो है नूर जहाँ क्या किया था, ये ये जो था शाही दरबार में सोलह सौ आठ से लेके सोलह सौ ग्यारह तक तीन वर्ष तक रहा था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसी तरीके से। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जहांगीर का अर्थ क्या है? तो जहांगीर का अर्थ मैं बता चुका हूँ पहले भी अपने लेक्चरों में कि देखो एक तो क्या हुआ था दोस्त, यहाँ पर बात करेंगे, हमने पहले अबुल फजल वाली सारी बातें कर ली थी, ठीक है, और अब जहांगीर पे आ गए हैं। तो उनतीस अक्टूबर सोलह सौ पाँच को जो है आगरा के दुर्ग में जो है क्या शाहजादा सलीम का राज्याभिषेक हुआ था ना, उसने जो है नूरीदीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी अर्थात विश्व विजयी की उपाधि धारण करी थी, है ना। यानी कि क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका, विश्व विजेता, ठीक है, जहांगीर का। यानी कि इसने जो उपाधि धारण कर ली थी तो ये अपने आप को जो है क्या समझता था, ठीक है, विश्व विजेता, ध्यान रखिएगा, ठीक है। के शासनकाल में पराकाष्ठा प्राप्त की थी। तो मुगल चित्रकला की बात करें दोस्तों, तो मुगल चित्रकला में क्या हुआ था, जहांगीर स्वयं एक कुशल चित्रकार था। उसने क्या है, शासनकाल जो है उसका मुगल चित्रकला और चरमोत्कृष्ट था, ठीक है। उसमें क्या था, शहजादा काल में अकारिजा के नेतृत्व में, अकारिजा जो था ना, तो उसके नेतृत्व में जो है आगरा में एक चित्रशाला खुलवाई थी। और उसमें क्या हुआ था, अबुल हसन जहांगीर का सर्वप्रिय चित्रकार था, है ना। और जिस महारत हासिल किसने करी थी, उसमें जो है अबुल हसन को ही जो है व्यक्ति चित्रों में महारत हासिल थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इसमें यो राइट आंसर हो जाएगा जहांगीर हो जाएगा, Jahangir is the right answer, ठीक है। तो यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, सोलह सौ आठ एडी में जहांगीर से मिलने के लिए आने वाली ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम राजदूत कौन था, प्रथम दूत कौन था? तो देखो यहाँ पर जो है विलियम हॉकिंस, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मैंने बताया था ना कब से कब तक दरबार में जो है सोलह सौ आठ में आया था ना, कब आया था, सोलह सौ आठ में, ठीक है। William Hawkins is the right answer, ध्यान रखिएगा, ज़्यादा कुछ जानने की इसमें आवश्यकता नहीं है, इसलिए बता भी नहीं रहा हूँ, है ना।
शाहजहाँ का मकबरा कहाँ पर बना हुआ है? बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए साहब, ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। शाहजहाँ की मृत्यु हो गई थी, कब हुई थी? 22 जनवरी साक्ष्य के हिसाब से उन्नीस सौ वो सोलह सौ छियासठ ईस्वी में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सोलह सौ छियासठ में इसकी मृत्यु हो गई थी। और शाहजहाँ का जो मकबरा बनाया गया है वो, ठीक है, कहाँ पर बता दिया ना मैंने, आगरा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आइए चलते हैं। वास्तुकार ताजमहल की जो था वास्तुकार था उस्ताद ईसा था। कौन था? उस्ताद ईसा, उस्ताद ईसा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है Ustad Isa, second one is the right answer, ठीक है। उस्ताद ईसा की बात करूँ तो मैं बताऊँ इसके बारे में, तो देखो मुगल साम्राज्य की नींव मजबूत होते हुए कला अपने चरम विकास पर पहुँच गई थी, ठीक है। जहांगीर के शासन के अंतिम दिनों में विकसित शैली हो गई थी। कौन सी थी? पिंतरा दियोरा था ना, और उसको जो है शैली जो है बहुत ज़्यादा विकसित हो गई थी और पूरी तरह जो है संगमरमर की इमारतों में निर्माणों का चलन शुरू हो गया था। इसकी पराकाष्ठा ताजमहल है, ठीक है साहब। और ताजमहल में मुगलों द्वारा विकसित सभी वास्तु शैली का मनमोहक ढंग से समन्वय किया गया है, ध्यान रखिएगा ये बात। शाहजहाँ ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? शाहजहाँ की बात करूं साहब तो शाहजहाँ ने किस में बनवाई थी? आगरा के किले में स्थित मोती मस्जिद को जो है शाहजहाँ ने ही बनवाया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जबकि दिल्ली के लाल किले की बात करूं तो वो मोती मस्जिद है, ठीक है, उसको जो है औरंगजेब ने बनवाया था, ठीक है। दोनों चीज़ें आपकी क्लियर कर दी है मैंने यहीं पर, तो ध्यान रखिएगा। आगरा के किले में स्थित मोती मस्जिद की बात करेंगे तो ये किसने? शाहजहाँ ने बनवाया था, ठीक है। तो ये कहाँ पर स्थित है? आगरा में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ताजमहल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य, तो की बात करेंगे, ताजमहल की बात करेंगे तो तथ्य कौन सा सही नहीं है दोस्त, तो इसमें बात करेंगे तो हम बता दें इसमें क्या है कि चौथा, ठीक है, कारीगरों के नाम जो है उत्कीर्ण है जिस जिनको इसका निर्माण किया था। तो दोस्तों इसमें क्या है कि इसका निर्माण जो है शाहजहाँ ने अपनी प्रिय पत्नी, ये तो पता ही है आपको, मुमताज महल की स्मृति में करवाया था, लेकिन उन पर कारीगरों के जो नाम हैं वो उत्कीर्ण है जिन्होंने इसका निर्माण किया था। यह कथन सही नहीं है, ठीक है। तो ये बाकी सब सही है यहाँ पर तीनों, ठीक है। आगरा फोर्ट के बाहर स्थित है और शाहजहाँ ने निर्माण करवाया था, भव्य मकबरा है, ठीक है, सारी चीज़ें सही हैं लेकिन उस पर उत्कीर्ण नहीं है जिन्होंने निर्माण किया था उसका नाम। शाहजहाँ का प्रसिद्ध जो है तख्त ताउस 1611 में कौन ले गया था? तो शाहजहाँ का जो प्रसिद्ध तख्त ताउस सोलह सौ वो सत्रह सौ उनतालीस में, क्षमा कीजिएगा, सत्रह सौ उनतालीस में कौन ले गया था? तो फारस के जो तुर्कमान वंश के शासक थे ना, कौन? नादिर शाह, ठीक है, नादिर शाह जो थे तो वो ले गए थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो फारसी आक्रामक नादिर शाह, ठीक है, इज द राइट आंसर. और ये क्या उसका सत्रह सौ उनतालीस में, ठीक है, ये तो आपको पता ही पड़ गया। और करनाल का युद्ध कब हुआ था इसमें? करनाल का युद्ध जो था ना चौबीस फरवरी सत्रह सौ उनतालीस, ठीक है, चौबीस फरवरी सत्रह सौ उनतालीस, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। औरंगजेब द्वारा निम्नलिखित में से किस सिख गुरु का वध कराया गया था? तो ये बच्चे बच्चे को बताया साहब, और पता भी होना चाहिए, गुरु तेग बहादुर ने जो है कश्मीर के प्रांतीय शासक के धार्मिक अत्याचारों का विरोध किया था उस समय पर। तो उसमें क्या हुआ था, वहाँ के ब्राह्मणों को इस विरोध के लिए उत्साहित किया था, ठीक है। गुरु ने जो है क्या किया था, कुछ मुसलमानों को भी सिख भी बना दिया था। तो उससे जो है इनको जो है पकड़वा कर दिल्ली बुलाया गया, उन पर जो है इस्लाम धर्म स्वीकार करने का दबाव बनाया गया था और पांच अनुयायी सहित 1675 में, कब 1675 में जो है इनकी जो है क्या यातना दे देकर मार डाला था। तो किसकी बात कर रहे थे हम यहाँ पर, यहाँ पर बात कर रहे थे हम गुरु तेग बहादुर की, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, औरंगजेब की मृत्यु निम्नलिखित में से किस शासन पर हुई थी, इसको किस स्थान पर हुई थी? औरंगजेब की मृत्यु की बात करूं तो ये जो है 3 मार्च बताई जाती है दोस्तों। किसी किसी जगह कुछ और भी लिखा हुआ है, लेकिन हम अच्छा सोर्स जो है पढ़ रहे हैं, तो 3 मार्च जो है 1717, ठीक है, ईस्वी में जो है बताई गई है। और सुबह में हुई थी। उसके शरीर में जो है क्या उसको शरीर को कहाँ ले जाया गया था, दौलताबाद ले जाया गया था, ठीक है। और विख्यात मुस्लिम कौन थे उस समय पर, फकीर आपका जो है बुरहानुद्दीन, ठीक है, बुरहानुद्दीन के कब्र के अहाते में दफनाया गया था, ठीक है। तो 1717 और राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, अहमदाबाद हो जाएगा, ठीक है, Ahmedabad is the right answer. चलते नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा किला मराठा साम्राज्य शिवाजी का नहीं था? तो शिवाजी का कौन सा नहीं था, ये 1600 मैंने बताया था ना आपको जो है आमेर का किला, ठीक है। तो 1643 में सिंहहाड़ सिंह सिंहगढ़ के जो दुर्ग पर अधिकार कर लिया था 1643 में शिवाजी ने, ठीक है। 1645 से 47 की बात करूं, 45 से जो है 47, 1600, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1600 ही चल रहा है ना। 1645 से तो उन्होंने क्या किया था, चाकन, पुरंदर, सूपा, जावली, राजगढ़, कुंकड़, तोरण, इन पर भी अधिकार कर लिया था। और उसके बाद पहलाला, ठीक है, सिंधु दुर्ग, पदम दुर्ग, रायगढ़ को जीत लिया था। राजस्थान का आमेर किला जो है कछवाहा राजा जो थे ना मानसिंह, उनका था, ठीक है, और उनका जो है शिवाजी नहीं जीत सके थे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले।